जहां एक तरफ भारत के दो दोस्त France और Israel आपस में भिड़ गए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है, राफेल ने अब एफ सिक्सटीन को धूल चटाया है, मार गिराया है। भारत के लिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी है, तो वहीं पाकिस्तान के लिए दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है। जानेंगे क्या कुछ चल रहा है जियोपॉलिटिक्स में, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। France और Israel के बीच बहुत अच्छे संबंध तो नहीं रहे हैं, लेकिन जब मैक्रोन को दूसरा टर्म मिला, यानी कि दूसरे बार राष्ट्रपति बने, तो Israel की अखबारों में ये खबर छपी कि जल्द ही France और Israel के बीच रिश्ते अच्छे होंगे, सब कुछ ठीक होगा। क्योंकि मैक्रोन के पहले टर्म में भी ये देखने को मिला कि Israel और France के बीच रिश्ते ठीक हो रहे हैं। अब अचानक से ये रिश्ते बिगड़ने लगे हैं। बिगड़ने का कारण क्या है, अचानक क्या समस्या आ गई? तो समस्या हुआ फ्रांसीसी नागरिकता रखने वाला एक शख्स। अब फ्रांसीसी नागरिकता रखने वाले इस शख्स को Israel ये कह रहा है कि हम इसे निकाल के बाहर फेंकेंगे। जब जब Israel ने पहले ये बात कही, तब तब France ने रिक्वेस्ट किया कि नहीं, आप ऐसा मत करो, उसे देश निकाला मत दो। पर Israel ने कहा कि नहीं, हम इसे देश निकाला देंगे, क्योंकि ये हमारे राजनीतिक हित के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। ये इनका रिश्ता उससे है जो हमारे प्रतिबंधित उग्रवादी समूह है। सारा मामला यहीं पर जाकर अटक गया। दरअसल ये जो आदमी है ये एक फलस्तीनी वकील है और अपने आप को सामाजिक कार्यकर्ता बताता है। रविवार को इसे यहाँ से निकाल दिया गया और कहा गया कि तुमने France की नागरिकता ले ही रखी है, तुम यहाँ से जाओ France. France सरकार ने Israel के इस कदम का विरोध किया और अब एक कूटनीतिक विवाद शुरू हो गया है। हमोरी नाम का ये शख्स है जिसके निष्कासन पर ये सारा बवाल खड़ा हुआ है। France ने Israel से कई बार गुजारिश की थी कि हमोरी को आप नहीं निकालो, लेकिन आखिरकार Israel के गृह मंत्री आयलेट सेक्ड ने एक वीडियो में कहा कि मुझे ये ऐलान करते हुए खुशी हो रही है कि आतंकवादी सलाह हमोरी को Israel से निकाल दिया गया है और इंसाफ कर दिया गया है। हमोरी का जन्म वैसे तो यरूशलेम में हुआ था, लेकिन उसके पास France की नागरिकता है। Israel का कहना है कि Hamori Popular Front for Liberation of Palestine के कार्यकर्ता हैं। Israel ने समूह को बैन किया हुआ है और इसे आतंकवादी संगठन बताता है। हमोरी वकील के तौर पर काम भी कर चुका है और इसने एक केस लड़ा था अदमीर के लिए। अदमीर क्या है? तो अदमीर एक तरीके का संगठन है जो फलस्तीन के कैदियों को मदद करता है। अब ये कहा जाता है कि हमोरी ने एक प्रतिष्ठित यहूदी धर्मगुरु की हत्या करने के लिए साजिश भी रचा था। अब चाहे सच्चाई जो भी हो, लेकिन दोनों देशों के बीच अब एक कूटनीतिक विवाद जरूर खड़ा हो गया है इस फलस्तीन के कार्यकर्ता की वजह से। वैसे Israel अपने अस्तित्व को बचाए रखने के लिए ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं छोड़ता है जिससे कि भविष्य में उसे किसी तरह की समस्या हो। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ पड़ोसी पाकिस्तान की तो क्लास लग गई। एक तो China ने दिया जे एफ सेवेंटीन और China का दिया हुआ ये जे एफ सेवेंटीन बेइज्जती छोड़कर और कोई काम नहीं करवा रहा है, न तो पाकिस्तान के लिए और न ही China के लिए। डिफेंसा ऑनलाइन इसके द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें ये कहा गया है कि चीन ने जेट बनाया जे एफ सेवेंटीन जिसमें रूसी R D nine three engine लगा हुआ है। कई खराबी है और ऐसी खराबी है कि ये फाइटर जेट अब उड़ भी नहीं पा रहा है। हालांकि पाकिस्तान और China ने कोशिश की कि अजरबैजान, श्रीलंका और मलेशिया में किसी तरीके से अपने इस जे एफ सेवेंटीन फाइटर जेट को चेप सके, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। रूस एक तो इन सारे पार्ट्स को दे नहीं रहा है, ऊपर से इस वक्त जो झगड़े और लड़ाइयाँ चल रही हैं, ऐसे में स्पेयर पार्ट्स मिलेंगे भी नहीं, ये भी बिल्कुल तय है। डायरेक्ट रूस से R D nine three engine खरीदने की कोशिश भी कर रहा है पाकिस्तान। आपको बता दें, पाकिस्तान को चीन के ऊपर भरोसा नहीं है। चीन ने ये शर्त रखी थी कि इसके जो भी स्पेयर पार्ट्स रूस के बने हुए हैं वो आप हमसे मांगोगे, हम रूस से खरीदेंगे तब आपको देंगे। पाकिस्तान को ऐसा लगता है कि रूस तो ओरिजिनल भेजता है, China यहाँ पर अपने घटिया वाले माल हमें भेज देता है, ये बतलाकर कि यही पार्ट्स आए हुए हैं। इसलिए पाकिस्तान ने ना डायरेक्ट रूस से मांगा था R D nine three engine के पार्ट, लेकिन रूस की तरफ से कोई जवाब नहीं आया। अब ये सारा कुछ देखकर लग रहा है कि सारा कुछ असंभव हो चुका है। रूसी पार्ट्स तो अब मिलने से रहे और इस वजह से जे एफ सेवेंटीन पूरी तरीके से ग्राउंडेड हो गया है। अब पाकिस्तान दौड़ा अमेरिका के पास और अमेरिका उसकी उम्मीदों पर खरा भी उतरा। अमेरिका से करीब पचासी की संख्या में पाकिस्तान ने लिए हैं F sixteen fighter jet. F sixteen fighter jet इस वक्त रीढ़ की हड्डी है पाकिस्तानी वायुसेना के। हालांकि ये रीढ़ की हड्डी खराब हो चुकी थी, लेकिन बाइडेन ने आखिरकार जो पैकेज घोषित किया कि हम अपग्रेड कर देंगे, उस पैकेज की वजह से वापस से आकर खड़ा हो गया और पचासी के पचासी एफ सिक्सटीन अपग्रेड होने लगे। पाकिस्तान इतराने लगा। क्यों? आपको बता दें, जब बालाकोट स्ट्राइक हुई थी उसके बाद पाकिस्तान ने भी फाइटर जेट दौड़ाए थे, तो फाइटर जेट की संख्या में सिर्फ एफ सिक्सटीन ही ऐसे थे जो फ्रंट में थे, बाकी तो जे एफ सेवनटीन का कोई ठिकाना ही नजर नहीं आ रहा था। यानी पाकिस्तान अपनी वायुसेना में एफ सिक्सटीन को एक बहुत बड़ा, बहुत महत्वपूर्ण अंग मानता है। और भारत के लिए भी ये टेंशन वाली बात है कि एफ सिक्सटीन को काउंटर करना बेहद जरूरी है। एफ सिक्सटीन काउंटर नहीं किया तो आप समझ लो पाकिस्तान को बढ़त मिल जाएगी। अमेरिका के उन विमानों में एफ सिक्सटीन आता है जिसका इस्तेमाल काफी हुआ है, लेकिन क्या ये भारतीय राफेल के आगे टिकेगा, ये एक बड़ा सवाल था। और इस सवाल को हल कर दिया है किसी और ने नहीं बल्कि हाल ही के हुए एक डॉग फाइट ने। इस डॉग फाइट में राफेल ने बाजी मार ली है और कई विमानों को हराते हुए एफ सिक्सटीन को भी धूल चटा दिया है। और ये डॉग फाइट हुई कहाँ पे है तो आपको बता दें, ग्रीस वो देश है जिसके पास इस वक्त एफ सिक्सटीन विमान भी है और राफेल विमान भी है। ग्रीस ने एक युद्धाभ्यास आयोजित किया और इस युद्धाभ्यास में राफेल एफ सिक्सटीन विमान इन सब का इस्तेमाल किया और इस्तेमाल का जो परिणाम निकला वो परिणाम पाकिस्तान के लिए भी और China के लिए भी सही नहीं है, क्योंकि यहाँ डॉग फाइट में क्लियर जीत मिली है राफेल को। राफेल को मिली ये जीत बतला रहा है कि एक तो पाकिस्तान को जो China ने मिसाइल डिफेंस सिस्टम दिया है, ब्रह्मोस ने एक्सीडेंटल ही सही, लेकिन ये तो प्रूफ कर दिया कि China के डिफेंस सिस्टम बेकार है। वहीं दूसरा, पचासी की संख्या में एफ सिक्सटीन है, लेकिन राफेल उनका मुंहतोड़ जवाब दे सकता है, क्योंकि ये China के टेक्नोलॉजी से बने हैं, यानी चाइनीज विमानों के लिए भी एक संदेश है। फिर भी नंबर्स काफ़ी बड़े हैं, इसलिए भारत को जल्द से जल्द राफेल विमानों की संख्या भी बढ़ानी चाहिए। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, comment कर जरूर बताएं।